An entertainer who perform difficult physical feats, बताना है आपको कि वन वर्ड में कौन सा ऑप्शन सही होगा। जैसा कि आपको पता है कि पहला वीडियो अपलोड हो चुका है, दूसरा वीडियो है, आप पूरी सीरीज देखिए, Airforce नेवी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चल रहा है और अभी के अभी यहीं कहीं समझ में आ जाएगा। आइए देखिए वन वर्ड में ये देखते हैं कि एन एंटरटेनर का मतलब क्या हुआ। एक ऐसा एंटरटेनर यानी कि मनोरंजन करता जो कठिन, हु परफॉर्म्स डिफिकल्ट, जो कठिन शारीरिक कर्तव्य करता है, फिजिकल फीट्स मतलब शारीरिक कर्तव्य दिखाता है, उसको क्या कहते हैं। Dear student, one word substitution airforce में, नेवी में हर साल पूछता है, कभी-कभी एक नंबर का, कभी-कभी दो नंबर का पूछ लेता है। इंपॉर्टेंट सेक्शन है और ये प्रीवियस ईयर के ही हम करा रहे हैं, जो बार-बार रिपीट होते हैं उन सबको करा रहे हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पहला, अ, जो है कि इसका ऑप्शन डी सही हो जाएगा, एक्रोबैट इसको बोलते हैं, याद रखेंगे एक्रोबैट मतलब कलाबाज होता है जो खेल दिखाने वाला होता है, क्लियर। बाकी के ऑप्शन भी वन वर्ड से ही रिलेटेड हैं, तो ऑप्शन नंबर सी देख लेते हैं। अ, यहाँ पर आर्चर लिखा हुआ है, आर्चर का मतलब होता है धनुष से बाण चलाने वाला। आर्टिस्ट का मतलब आपको पता है कलाकार को बोलते हैं। आर्टिजन का मतलब शिल्पकार होता है, जो लोग वेल स्किल्ड होते हैं शिल्पकार को बोलते हैं आर्टिशियन। क्लियर, तो ऑप्शन डी सही था। आप चाहें तो इसका नोट्स भी बनाते चलें साथ साथ, ठीक है। नेक्स्ट है कि to free from restraint, to free from restraint, restraint का मतलब बंधन, कोई भी बंधन से मुक्त करना, ठीक है, कोई भी बंधन से, फ्री फ्रॉम मतलब किसी भी बंधन से किसी चीज़ को मुक्त करना, स्वतंत्र करना। तो ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, सी सही हो जाएगा, ठीक है। सी का मतलब क्या है, अमानसिपेट। अब इसको कैसे याद करेंगे, देखिए अमानसिपेट लिखा हुआ है ना, ईमानसिपेट। अब देखिए इसको यहाँ पर लिखा हुआ है ईमान, भैया इसका ईमान बहुत अच्छा है, इसको मुक्त कर दो। जैसे मान लीजिए पुलिस ने पकड़ लिया, आपका व्यवहार, आपका ईमान सही है तो इस आपको बंधन मुक्त कर दिया गया। तो ऐसे याद करेंगे ईमानसिपेट। ईमानसिपेट का मतलब होता है बंधन मुक्त कर देना, स्वतंत्र कर देना। तो इसका यही वन वर्ड होगा ईमानसिपेट। आपका ईमान ठीक था इसलिए आपको बंधन मुक्त कर दिया गया, ईमानसिपेट याद रखेंगे, याद हो जाएगा। चलिए बाकी के ऑप्शन देख सकते हैं। सब्जुगेट लिखा हुआ है ना, सब्जुगेट का मतलब क्या होता है, ऑप्शन ए, जिसका मतलब होता है अधीन करना या गुलाम करना, ठीक है। एस्केलेट का मतलब होता है तेजी से वृद्धि करना, और ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है वैलिडेट। वैलिडेट का मतलब होता है मंजूर करना या कि फिर सत्यापित करना। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं dear student, strong dislike between two person, यानी कि दो लोगों में बहुत ही स्ट्रांग डिसलाइक। इतना डिसलाइक मतलब जैसे नहीं होता कि चीड़ बढ़ता है, जैसे आपके दो कोई ऐसे फ्रेंड होगा जो कि देखना नहीं चाहता होगा आपको, तो वो क्या होता है आपसे चिढ़ता है, तो ऐसे लोग क्या बोलते हैं स्ट्रांग डिसलाइक, बहुत स्ट्रांग डिसलाइक है बिटवीन टू पर्सन, दो लोगों के बीच में। तो यहाँ पर वन वर्ड में इसको बोलते हैं एंटीपैथी। क्या बोलते हैं, एंटीपैथी, ठीक है। एंटीपैथी का मतलब होता है विरोध वाली घृणा, मतलब घृणा कह सकते हैं, चिढ़ जिसको बोलते हैं एंटीपैथी। एंटी मतलब हेट होता है ना, नफरत वाली विरोध, नफरत वाली भावना।
राइवलरी नहीं होगा, राइवलरी का मतलब होता है प्रतिस्पर्धा। और एडोरेशन का मतलब क्या होता है सर? एडोरेशन का मतलब होता है आराधना या फिर श्रद्धा कह सकते हैं। अच्छा, टॉलरेंस का मतलब होता है सहनशीलता या फिर सहिष्णुता। आइए देखिए आराधना और श्रद्धा दोनों लड़कियों का नाम याद रखेंगे। एडोरे क्या लिखा हुआ है? एडोरेशन। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। इसमें कौन सा ऑप्शन था सही था? बी वाला। नेक्स्ट देखिए something which is considered to be very important, option आपके सामने है, आप खुद देख करके सोच समझ लीजिए। Something which is very considered to be important, कोई भी चीज़ जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको क्या बोलते हैं? देखिए सप्लीमेंट्री का मतलब होता है ना पूरक, जैसे रिवाइटल का आप नाम ने सुना होगा आपने, रिवाइटल, रिवाइटल क्या है? एक सप्लीमेंट्री है, एक पूरक है। मतलब कि आप, आपको जो खाना से जो प्रोटीन वगैरह सही से नहीं मिलता है तो खाना पीना खाने के बाद एक गोली रिवाइटल का मतलब इसको खाने का नियम होता है, तो आप खाते हैं तो जो ज़रूरत ज़रूरी पोषक तत्व हैं वो आपको उससे मिल जाते हैं, तो उसको पूरक बोलते हैं, सप्लीमेंट्री बोलते हैं। क्लियर। और बाकी के ऑप्शन देखते हैं, पर मी आ, जो दूसरा ऑप्शन है मीगर लिखा हुआ है, मीगर का मतलब होता है अल्प या तुच्छ होता है। ऑप्शन नंबर डी में क्या लिखा हुआ है? स्कैंटी। स्कैंटी का मतलब भी होता है कम या थोड़ा। यहाँ पर ऑप्शन सी सही हो जाएगा cardinal. Cardinal option number C सही हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट, कार्डिनल का मतलब वेरी इंपॉर्टेंट, जिसको प्रमुख कह सकते हैं, चीफ कह सकते हैं, तो ऑप्शन सी सही है कार्डिनल। ठीक है, चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं। अगला देखिए आपके सामने है, ठीक ना, अगला आपके सामने है the sovereign head of a state, the sovereign head of state. देखिए स्टेट का मतलब क्या होता है? हम लोग क्या स्टेट का मतलब राज्य होता है, लेकिन एक्चुअल में स्टेट का मतलब देश होता है, है ना। यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका आपने पढ़ा होगा ना, स्टेट, स्टेट का मतलब एक्चुअल में देश होता है, हम लोग क्या स्टेट का मतलब राज्य होता है ना, तो देश भी इसका मतलब होता है। क्लियर। तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मोनार्क। मोनार्क का मतलब होता है राजा, जहाँ पे जिसको सम्राट बोलते हैं, राजा बोलते हैं ना, तो वहाँ पे जो हेड होते हैं ना, जो हेड होते हैं स्टेट का, उसको मोनार्क बोलते हैं। यानी कि मोनार्क का मतलब क्या होता है? राजा या सम्राट। क्लियर। मोनोक्रीम का मतलब होता है एक ही समय का, यानी कि सिंगल टाइम। और मोनोटोन है ना, मोनोटोन का भी मतलब होता है एक लय। मोनोटोन का मतलब एक लय, जैसे कि उतार चढ़ाव नहीं, एक लय में आवाज़ नहीं, कभी कभी होता है फ़ोन फंस जाता है तो एक ही तरह से आवाज़ सुनाई देता है, उसको बोलते हैं मोनोटोन। अच्छा, मोनोलिथ का मतलब क्या हुआ सर? मोनोलिथ का मतलब होता है एक ही प्रकार के पत्थर से बना हुआ खंबा। क्लियर। तो ऑप्शन यहाँ पर डी सही था। नेक्स्ट की तरफ बढ़ लेते हैं, बताइए चौदह नंबर आपके सामने है और इसका बताइए क्या सही होगा। Substance used for killing troublesome small animals like insects, mice, etc। यानी कोई भी ऐसा यंत्र चीज़ जो कि क्या करे, किल मतलब मार दे जान से, किसको, एनिमल्स को, जैसे कि कीड़े मकोड़े या माइस मतलब चूहा, राइट, उसको क्या बोलते हैं। एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा डियर स्टूडेंट, जिसके लास्ट में साइड आता है तो उसका मतलब होता है हत्या करना या किल करना, जैसे मैट्रीसाइड, फ्रेट्रीसाइड, सोरोरीसाइड, ठीक है।
अब बात करते हैं इस क्वेश्चन में, तो ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा, पेस्टिसाइड, ठीक ना। पेस्टिसाइड का मतलब होता है कीटनाशक, ठीक है। बाकी के ऑप्शन देखिए, ये, ये सब में भी साइड साइड लगा हुआ है। फंगी साइड का मतलब होता है जो फफूंद को मारता है। होमिसाइड, होमी का मतलब ह्यूमन से है, तो जो मानव की हत्या करता है उसको होमिसाइड बोलते हैं। इन्फेंटिसाइड, देखिए इन्फेंट का मतलब शिशु होता है, नवजात बच्चा होता है। साइड का मतलब किल करना, मार, मारना, ठीक ना। तो जो नवजात बच्चे को मारते हैं, जैसे जिसको भ्रूण हत्या कर लेते हैं, उसको इन्फेंटिसाइड बोलते हैं। क्लियर। तो सभी के सभी Airforce में पूछे गए हैं। इन्फेंटिसाइड याद रखेंगे, भ्रूण हत्या, नवजात का हत्या, होमिसाइड मानव हत्या, फंगिसाइड जो होता है कि फफूंद का हत्या हो गया, फफूंद को मारना, और पेस्टिसाइड मतलब कीटनाशक। सबको याद रखिएगा, सबको चाहें तो लिख सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, A mass of snow, ice and rocks falling rapidly down a mountain side. बताइए, देखिए जब बर्फबारी होती है ना तो क्या होता है कि बर्फ के बड़े-बड़े चट्टान जो है कि गिरने लगते हैं ना, rapidly down of a mountain side, इसको बोलते हैं ना, क्या हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी, अवलांच, ठीक है ना। अवलांच का मतलब होता है ना हिमस्खलन, हिम मतलब बर्फ का स्खलन जब होता है उसको बोलते हैं अवलांच। बाकी के ऑप्शन समझ लीजिएगा। ब्लिजार्ड का मतलब होता है ना बर्फानी तूफान, जो बर्फ की तूफान चलती है। टाइफून का मतलब एक सिंपल सी तूफान जिसको बोलते हैं, तूफान तो सिंपल नहीं होती है लेकिन सादा तूफान जैसे हवा धूल वाली। और ग्लेशियर का मतलब होता है हिमनद। नेक्स्ट की तरफ बढ़ते हैं, लास्ट है, इसको भी समझ लीजिएगा ध्यान से। क्या लिखा हुआ है sir, a person who is neither well experienced nor professional, यानी कि एक ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत ज़्यादा जिसके पास एक्सपीरियंस नहीं है और ना ही वो प्रोफेशनली है, ठीक है, ना ही उसके पास बहुत ज़्यादा अनुभव है और ना ही वो उस चीज़ में प्रोफेशनली। एक चीज़ होता है, देखिए दो चीज़ें हैं ना, एक चीज़ क्या है कि आप किसी, मान लीजिए आप क्रिकेटर हैं, खेल रहे हैं, लेकिन आपके पास एक्सपीरियंस भले नहीं है लेकिन आप प्रोफेशनल हैं, तो यहाँ पर ना तो बंदा प्रोफेशनली है ना ही उसके पास एक्सपीरियंस है, मतलब कि ऐसे ही शौक के मारे खेल रहा है या शौक के मारे कुछ कर रहा है, तो ऐसे लोगों को बोलते हैं, क्या बोलते हैं, अमेचर बोलते हैं। अमेचर, अमेचर का मतलब क्या होता है, शौकीन, शौकिया तौर पे कोई भी काम करना, क्रिकेट खेलना या राइडिंग करना, कुछ भी, आप प्रोफेशनली नहीं है, शौकिया तौर पे कर रहे हैं, अमेचर बोलते हैं। ऑप्शन ए, ये कई बार Airforce में पूछा गया है, याद रहेगा। बाकी के ऑप्शन देखिए, प्रोफिशिएंट, प्रोफिशिएंट का मतलब होता है प्रवीण या कुशल कह सकते हैं। वेटरन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वेटरन इसका ठीक उल्टा है, किसी चीज़ में एक्सपीरियंस्ड होना चाहिए, मतलब कि अनुभवी व्यक्ति को वेटरन बोलते हैं। देखिए एक चीज़ और होता है ना कि जैसे आप एक सेंटेंस है कि वह पक्का चोर है, तो क्या बोलेंगे, he is a veteran thief. Veteran का मतलब पक्का होता है ना, वह पक्का खिलाड़ी है, he is a veteran player. Veteran का मतलब ये होता है एक्सपीरियंस्ड, पक्का, ठीक है। हम लोग बोलते हैं ना गांव में, यार पक्का चोर है, यानी वेटरन थीप, यार तुम पक्का चोर हो, वेटरन थीप। क्लियर, याद रखेंगे।
अच्छा, एक्सपर्ट का मतलब, एक्सपर्ट का मतलब क्या होता है? एक्सपर्ट का मतलब विशेषज्ञ या माहिर कह सकते हैं। तो डियर स्टूडेंट, आज हमने आपको इतना कराया और उम्मीद है कि आपको सब समझ में आया होगा। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि एक बार कमेंट बॉक्स में जय हिंद खुद के लिए लिखिए। यार आप जा रहे हैं ना Airforce में, नेवी में, एसएसआर में, एमआर में, डबल ए में, और उसके बाद वाई ग्रुप में, एक्स ग्रुप में, जोश जुनून जज्बा जगाए रखिए। जब भी हमारी वीडियो आए ना तो बिना कहे कमेंट बॉक्स में जय हिंद लिखिए, कमेंट बॉक्स में भरिए। आप देखिए कमेंट करते हैं, लाइक करते हैं ना, तो उससे कुछ ये मत सोचिए कि उससे पैसा मिलता है या कुछ होता है, ऐसा कुछ नहीं। कमेंट लाइक करने से कुछ नहीं होता है, बस जो होता है वो मोटिवेशन होता है। मुझे लगता है कि जो मैं समझा रहा हूँ ना वो मेरे बच्चे समझ रहे हैं, स्टूडेंट्स को लाभ मिल रहा है। ऐसे वीडियो देखे चले गए तो मुझे पता ही नहीं चलता है कि मैंने आपको समझाया तो क्या आपको समझ में आया या नहीं आया, ठीक है। तो, अ, रिक्वेस्ट करेंगे कि आप एक नोट्स भी बनाते चलिए साथ ही साथ, क्लियर। चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।